PFI पर भारत सरकार ने पांच साल के लिए बैन लगा दिया है, लेकिन अब सवाल ये भी खड़े हो रहे हैं, क्यों RSS पर बैन न लगाया जाए? प्रधानमंत्री MODI की क्या मंशा है? प्रधानमंत्री MODI RSS को बैन क्यों नहीं कर रहे हैं? पूरी जानकारी मैं आगे विस्तार से दूंगा, लेकिन लालू प्रसाद यादव ने पूरी खबर में मिर्च और मसाला डाल दिया है। नमस्कार, मेरा नाम है NAVEEN KUMAR NANDAN, आप देख रहे हैं नेशनल दस्तक। सुबह जब पूरे देशवासियों की आंखें खुली तो पता चला टीवी पर ब्रेकिंग न्यूज आ रही है। ब्रेकिंग न्यूज ये है कि PFI पर भारत सरकार ने पांच साल के लिए रोक लगा दिया है। जो आदि संगठन खुश हो गए, मिठाइयां बांटने लगे कि देखिए PFI पर बैन लगाया जा चुका है। देश के अलग-अलग हिस्सों में बैन लगाया जा चुका है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, जहां-जहां BJP की सरकार है। सोच लीजिए PFI पर बैन लगा दिया गया। PFI कट्टर संगठन है, कट्टर इस्लामिक संगठन है, लेकिन वहीं RSS पर बैन नहीं लगाया जा रहा है। इसके पीछे के क्या मायने हैं? आज लालू प्रसाद यादव ने आरजेडी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद के लिए अपना नामांकन पत्र दाखिल किया और वहां पर टीवी मीडिया के कई पत्रकार पहुंच गए। उन लोगों ने LALUYADAV सवाल किया, LALUYADAV जी PFI पर तो पांच साल के लिए बैन लगा दिया गया, इस पर क्या कहेंगे? तो लालू प्रसाद यादव ने कहा PFI पर बैन लगा दिया गया है, ठीक है, लेकिन ये बताइए RSS पर कब बैन लगाया जा रहा है? जो काम PFI के द्वारा लगातार किया जा रहा है उसी काम को तो RSS के द्वारा भी किया जा रहा है। आपको जानकारी के लिए बता दूं, तीन बार RSS पर पहले भी बैन लगाया जा चुका है और बैन लगाया था सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिनकी मूर्ति को BJP ने गुजरात में लगवाया है और हर साल उनकी मूर्ति से कई करोड़ रुपए BJP सरकार कमाने का काम लगातार कर रही है। पहले सरदार वल्लभ भाई पटेल CONGRESS की हुआ करते थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब देश में बनी, इसके बाद प्रधानमंत्री MODI ने कहा सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिन्हें लौह पुरुष भी कहा जाता है, वे तो हमारे हैं, और इसी को देखते हुए उन्होंने मूर्तियां बनवा दी। लालू प्रसाद यादव ने ट्वीट भी किया है। लालू प्रसाद यादव ने ट्वीट करते हुए लिखा, PFI की तरह जितने भी नफरत और द्वेष फैलाने वाले संगठन हैं, सभी पर प्रतिबंध लगाना चाहिए, जिसमें RSS भी शामिल है। सबसे पहले RSS को बैन कीजिए, ये उससे भी बदतर संगठन है। RSS पर दो बार पहले भी बैन लग चुका है, सनद रहे। सबसे पहले RSS पर प्रतिबंध लौह पुरुष सरदार पटेल ने लगाया था। जैसे ये खबर सामने आई, लालू प्रसाद यादव का ट्वीट सामने आया, लालू प्रसाद यादव ने मीडिया में बयान जारी किया, तो टीवी मीडिया कहने लगी PFI की तुलना RSS से क्यों की जा रही है? सोच लीजिए, तुलना क्यों ना की जाए। बीबीसी ने रिपोर्ट छापी है, उस रिपोर्ट के जरिए मैं बताऊंगा RSS पर क्यों ना बैन लगाया जाए, RSS को भारत से क्यों ना भगा दिया जाए या बंद कर दिया जाए। बीबीसी ने रिपोर्ट छापी है, बीबीसी ने लिखा है RSS का प्रमुख कोई ब्राह्मण ही क्यों बनाया जाता है? लगभग एक सदी के लंबे समय में अब तक किसी ओबीसी, दलित या महिला को इसका प्रमुख क्यों नहीं बनाया गया? क्या यह ब्राह्मण वर्चस्व वाला सामंती संगठन है? दूसरा सवाल है, RSS जातिगत आरक्षण की समीक्षा क्यों करना चाहता है, जातिवाद की क्यों नहीं? क्या आरक्षण पा रही जातियां कम हिंदू हैं? वाद जो शब्द होता है, वाद बहुत खतरनाक होता है। ये वाद कहीं पर लग जाए, जातिवाद, धर्मवाद, पुरुषवाद, महिलावाद, वाद बहुत ज्यादा कट्टर होता है और कट्टरता ही हमारे देश के लिए बहुत ज्यादा खतरनाक है। तीसरा सवाल वही है, क्या RSS के शिखर व्यक्तियों में से एक विनायक दामोदर सावरकर उर्फ वीर सावरकर ने जेल से छूटने के लिए अंग्रेजों से माफी मांगी थी? वह माफीनामा दस्तावेज के रूप में मौजूद है, इसीलिए वीर सावरकर को माफी वीर कहा जाता है। ये लोग अपने फायदे के लिए कुछ भी कर सकते हैं। वैसे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI पर तमाम आरोप लगाए जा रहे हैं। आरोप है कि जितनी सारी कंपनियां हैं, जितनी सारी एजेंसियां हैं, सबको प्राइवेट की जा रही है, एलआईसी बिक रही है, हर एक चीज बिक रही है, पुलिस एच रेलवे को प्राइवेट किया जा रहा है, रेलवे को बेचा जा रहा है। तो BJP वाले, RSS वाले अपने फायदे के लिए कुछ भी कर सकते हैं। उसी प्रकार से जिस तरीके से वीर सावरकर ने अंग्रेजों से माफी मांग करके, ठीक उसी तरीके से जिस प्रकार से वीर सावरकर ने अंग्रेजों से माफी मांग करके जेल से छूट गए थे। वहीं चौथा सवाल है, गांधी के हत्यारे नाथूराम गोडसे का RSS से क्या संबंध था? पांचवा है, क्या पांचजन्य RSS का मुखपत्र है? हाल ही में संघ प्रमुख ने दादरी की घटना तथ्यहीन भड़काऊ रिपोर्ट छपने के बाद। पांचवा सवाल यही है, क्या पांचजन्य RSS का मुखपत्र है? हाल ही में संघ प्रमुख ने दादरी की घटना की तथ्यहीन भड़काऊ रिपोर्ट छपने के बाद इनकार किया। छठा सवाल यह है, क्या RSS को भारत का झंडा स्वीकार नहीं है? 14 अगस्त उन्नीस को RSS के मुखपत्र में छपा भारत के झंडे में तीन रंग अशुभ हैं, इससे खराब मनोवैज्ञानिक असर पड़ता है। यह भारत महादेश के लिए नुकसानदेह है, जिसे हिंदू कभी स्वीकार नहीं करेंगे। तमाम सवाल ऐसे हैं जिसका जवाब भारतीय जनता पार्टी के लोग, RSS के लोग नहीं दे पाएंगे। इसीलिए नहीं दे पाएंगे क्योंकि RSS की विचारधारा जो है ना साहब, वो अलग है। RSS क्या सिखाती है? RSS बंदूक चलाना सिखाती है, RSS का एक काम है देश में किस तरीके से दंगा किया जाए, किस तरीके से लोगों को उकसाया जाए और हमारे आज़ाद मुल्क में दंगा हो। BJP का भी यही काम है, एक तरीके से RSS से निकली हुई BJP है। साल 1925 में RSS का गठन हुआ था और वहीं साल 1980 में भारतीय जनता पार्टी का गठन हुआ था। प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI हमारे देश के हैं, भारतीय जनता पार्टी के लोग उन्हें यशस्वी प्रधानमंत्री कहते हैं। लेकिन सवाल कई हैं हमारे देश के प्रधानमंत्री MODI जी से। MODI जी वाद जो होता है ना बहुत खतरनाक होता है। अगर आपने पढ़ा ना होगा शायद आप पढ़ सकते हैं पैच, अगर आपने MODI जी पढ़ा नहीं होगा तो आप जाकर के पढ़ सकते हैं। जहां पर वाद जुड़ जाता है वो बहुत खतरनाक होता है। को बैन कर दिया आपने, इसके लिए बधाई आपको, लेकिन सवाल वही है, RSS को बैन आप कब करेंगे? मुझे एक चीज पता है, मैं दावे के साथ कह सकता हूं, भाजपा नाराज भी हो सकते हैं, प्रधानमंत्री MODI की बस की बात नहीं है, भारत सरकार की बस की बात नहीं है RSS को बैन कर दें। प्रधानमंत्री MODI ने RSS को नहीं बनाया है, बल्कि RSS ने प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI को बनाया है। इसीलिए भारत सरकार के पास वो हिम्मत नहीं है, भारत सरकार के पास वो ताकत नहीं है ये लोग RSS जैसी संगठन को बैन कर सकें। बैन नहीं हो सकता। LALUYADAV का बयान आने के बाद टीवी मीडिया बौखलाई पड़ी है। आप कोई भी चैनल खोल लीजिए, सब जगह PFI, PFI और PFI चलाया जा रहा है। लालू प्रसाद यादव के बयान को चलाया जा रहा है, लेकिन लालू प्रसाद यादव ने जिस तरीके से टीवी मीडिया को धो दिया है, भारत सरकार की बख्शियां उधेड़ दी है, उसकी तारीफ होनी चाहिए। क्योंकि टीवी मीडिया में जो लोग बैठे हुए हैं अधिकतर लोगों का संबंध RSS से है। अगर उन लोगों का संबंध RSS से नहीं है, फिर भी उन लोगों की सोच जो है मनुवादी हैं, अधिकतर मनुवादी लोग बैठे हुए हैं और इसी की वजह से लालू प्रसाद यादव एक बहुजन नेता हैं। लालू प्रसाद यादव के बयान को अलग तरीके से देखा जा रहा है, उनके बयान को काउंटर किया जा रहा है और LALUYADAV को नीचा दिखाने की कोशिश लगातार टीवी मीडिया के द्वारा किया जा रहा है, जो कि देश और समाज के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक है। मैं टीवी मीडिया को चैलेंज करना चाहता हूं, टीवी मीडिया कभी भी एक तरफ RSS और एक तरफ PFI की तुलना नहीं कर सकती। जब आपने पढ़ाई की होगी, आपने देखा होगा अंतर पूछा जाता है किसी चीज़ में अंतर होता है तो हम उसकी तुलना उससे करते हैं, लेकिन हमारे यहाँ हमारी जो टीवी मीडिया है वो कभी भी RSS की तुलना PFI से नहीं कर सकती। लालू प्रसाद यादव जो बहुजन नेता हैं, उनको बदनाम करने की कोशिश लगातार टीवी मीडिया के द्वारा की जा रही है और टीवी मीडिया को एक अच्छा मौका मिल गया है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन पूरी वीडियो को लेकर के आपकी क्या राय है, क्या विचार हैं, कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, अपनी राय कमेंट बॉक्स में आप लोग हमें जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।